जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम सब भारत का राज व्यवस्था पढ़ रहे थे और उसी के अंतर्गत भारतीय संविधान के भाग तीन को, भाग तीन को हम लोग ख़त्म किए हैं या समाप्त किए हैं। भाग तीन को एक बार पुनः देख लेते हैं जल्दी जल्दी। हम लोग भाग तीन के अंतर्गत मौलिक अधिकार पढ़े हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग छह प्रकार का मौलिक अधिकार पढ़े हैं जो वर्तमान में एग्जिस्ट करता है। जब हमारा संविधान बना था तो टोटल हमारे पास सात मौलिक अधिकार थे, छः प्लस एक। मैंने आपको बताया है कि आर्टिकल थर्टी वन और आर्टिकल उन्नीस के एक का एफ, ये हमारे संपत्ति के अधिकार के लिए थे। चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जो हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर में मोरारजी देसाई सरकार द्वारा, इसको हटा करके, मौलिक अधिकार से हटा करके इसको विधिक अधिकार बनाया गया और रखा गया अनुच्छेद 300 के ए में, कैपिटल ए में। अब हम भाग तीन के, भाग तीन के एक बार रिव्यू देख लेते हैं। तो जो हमने आर्टिकल बारह पढ़ा था वो हम राज्य के बारे में पढ़े थे। आर्टिकल तेरह जो था वो हम पढ़े थे विधि के बारे में कि विधि किसको कहेंगे। उसके बाद शुरू होता है हमारा छह प्रकार का जो है मौलिक अधिकार, जिसमें पहला था समानता का या समता का अधिकार, जिसके अंतर्गत आर्टिकल चौदह से लेके आर्टिकल अट्ठारह तक हम लोग पढ़े थे। फिर शुरू होता है स्वतंत्रता का अधिकार, जो हमारा आर्टिकल उन्नीस से लेकर आर्टिकल बाईस तक था। फिर शुरू होता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो हमारा आर्टिकल तेईस और आर्टिकल चौबीस था। उसके बाद हमारा शुरू होता है आर्टिकल पच्चीस से लेके आर्टिकल अट्ठाईस तक, ये था हमारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। आर्टिकल उनतीस और आर्टिकल तीस जो है ये था हमारा अल्पसंख्यकों के लिए जो है कुछ अधिकार दिए हुए थे, मौलिक अधिकार। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट और मेन जो है वो है हमारा आर्टिकल बत्तीस, जो था हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे क्या कहा, संविधान का हृदय कहा। तो ये था हमारा भाग तीन, अनुच्छेद बारह से लेके पैंतीस तक। अनुच्छेद तैंतीस एक बार देख लेते हैं तो इसमें था कुछ लोगों के जो है मौलिक अधिकार जो है निलंबित किए जाएँगे, जैसे जो सेना में रहते हैं, पुलिस में इत्यादि में रहते हैं। आर्टिकल चौंतीस था सैन्य शासन, जिसको बोलते हैं मार्शल लॉ। और उसके बाद में आर्टिकल पैंतीस था जो संसद द्वारा जो है भाग तीन के उल्लंघन करने पर कोई विधि बनाया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे छुआछूत के लिए विधि बनाया गया है, S C S T act same उसी प्रकार से इससे रिलेटेड जो है विधि बनाया जा सकता है। तो ये समाप्त होता है हमारा भाग तीन और शुरुआत होता हमारा भाग चार, जिसमें है राज्य की नीति के निदेशक तत्व DPSP. अब इसको एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले DPSP के, अच्छा इसमें टोटल अनुच्छेद हैं जो है हमारे छत्तीस से लेके इक्यावन तक। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अनुच्छेद छत्तीस देखते हैं जिसमें परिभाषा दिया हुआ है, और परिभाषा किसका, तो राज्य का। और यहाँ राज्य का वही परिभाषा है जो हमने अनुच्छेद बारह में पढ़ाया हुआ है। अनुच्छेद बारह जो भाग तीन के अंतर्गत आता है, इसमें मैंने पढ़ाया है। ये वही राज्य की परिभाषा है जो अनुच्छेद छत्तीस और अनुच्छेद बारह में बराबर है। मैंने उस टाइम बताया भी था आप लोग को। अनुच्छेद सैंतीस देख लेते हैं, तो इसमें क्या कह रहा है, तो इसमें इसका कहने के यही अर्थ है, कह रहा है इस भाग के अंतर्विष्ट तत्वों का लागू होना। कह रहा है इसमें जो तत्व दिए हुए हैं उनको लागू होना। भाग में अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे, किंतु फिर भी इसमें अधिकथित तत्व देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। कह रहा है जो भी इसमें आर्टिकल दिए हुए हैं या जो भी DPSP में दिया हुआ है, इसके बेस पे हम जो है न्यायालय में जो है जाके इसको लागू नहीं करवा सकते हैं। अगर राज्य की जो है अवस्था ठीक है, व्यवस्था ठीक है, उसके पास धन है या या मैनेज कर सकता है, तो राज्य इस पे विधि बना सकता है। जैसे देखोगे कि कुछ स्टेट में शराबबंदी के लिए विधि है, तो वो हमारे मौलिक अधिकार से मिलते हैं।
कुछ कानून ऐसे हैं जिसमें महिलाओं पुरुषों को समान वेतन के लिए कानून बनाए गए हैं, या सभी समान व्यक्ति को समान वेतन जो है मिलने के लिए कानून बनाए गए हैं। तो ये सभी जो है हमारे DPSP से लिए गए हैं। तो ये था हमारा अनुच्छेद सैंतीस। अनुच्छेद अड़तीस क्या कहता है इसको देख लेते हैं। तो कह रहा है कि राज्य लोक कल्याण, लोक कल्याण क्या होता है? जब जनता के हित के लिए कोई काम किए जाए तो उसको लोक कल्याण कहते हैं। तो राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। लोक कल्याण की अभिवृद्धि मतलब अगर लोक कल्याण को बढ़ाने के लिए राज्य क्या बनाएगा? सामाजिक व्यवस्था। कहने का अर्थ इसका ये है कि राज्य अपने सभी नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय प्रदान करेगा। यहाँ देख लो, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय एक बार देख लेते हैं। तो कह रहा राज्य ऐसी सामाजिक व्यवस्था की जिसमें सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय राष्ट्रीय जीवन की सभी संस्थाओं को अनुप्रमाणित करे, भरसक प्रभावी रूप से स्थापना और संरक्षण करके लोक कल्याण की अभिवृद्धि का प्रयास करेगा। कौन करेगा? राज्य। अच्छा, ये जोड़ा कब गया था? ये पहला जो है, यहाँ तो कह दिया गया था कि राज्य जो है लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। तो पहला कब जोड़ा गया था? तो पहला जोड़ा गया था हमारा चौवालीसवां संविधान संशोधन 1948 में। दूसरा क्या कह रहा है? अड़तालीस का दूसरा, सॉरी अड़तीस का दूसरा क्या कह रहा है? हमने पहले तो अड़तालीस नहीं बोल दिया है, अगर बोला होगा तो सॉरी, देख लीजिएगा एक बार। दूसरा क्या कह रहा है कि राज्य विशिष्टता आय की असमानताओं को कम करने का प्रयास करेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि एक व्यक्ति जो, एक व्यक्ति जो है वही काम कर रहा है, वो करोड़ों कमा रहा है, अरबों कमा रहा है, और एक व्यक्ति जो है वही काम कर रहा है, वो अपना पेट नहीं पाल पा रहा है। या एक व्यक्ति करोड़पति होता जा रहा है, एक व्यक्ति जो है रोड पे आता जा रहा है। तो ये किसका काम है? राज्य का। और न केवल विशिष्टियों, न केवल विष्टियों के बीच, विष्टियों नहीं है, व्यक्तियों है, ठीक है, ये गलत है, ये है व्यक्तियों।
न केवल व्यक्तियों के बीच बल्कि विभिन्न क्षेत्र में रहने वाले और विभिन्न व्यवसायों में लगे हुए लोगों के समूहों के बीच भी प्रतिष्ठा, सुविधाओं और अवसर की असमानता समाप्त करने का प्रयास करेगा। ऐसा नहीं है कि एक वर्ग का कोई बच्चा है उसको ढेर सारे अवसर मिल रहे हैं क्योंकि वो उस धर्म से जुड़ा है या उस एक वर्ग का है, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये कब जोड़ा गया हमारे संविधान में? तो हमारे संविधान में जोड़ा गया था ये चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में। तो ये था हमारा अनुच्छेद अड़तीस। फिर शुरू होता हमारा अनुच्छेद उनतालीस। उनतालीस क्या कह रहा है कि राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व राज्य अपनी नीति का विशिष्टतया इस प्रकार संचालन करेगा कि सुनिश्चित सुनिश्चित रूप से। अब देखना क्या पहला कह रहा है, पुरुष और स्त्री सभी नागरिकों को समान रूप से जीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार हो। मतलब ऐसा कुछ व्यवस्था बनाएगा या ऐसा कुछ निर्देश दिया जाएगा ताकि जो है समान रूप से किसके, स्त्री और पुरुषों के बीच। ऐसा नहीं है कि कोई काम पुरुष कर सकता है स्त्री नहीं करने दिया जाएगा। इसके लिए कह रहा है कि दोनों को लिए, स्त्री और पुरुषों के लिए आजी आजीविका का जो है समान अवसर दिया जाएगा। खा क्या कह रहा है, समुदाय के भौतिक संसाधनों का स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रकार बांटा हो, इस प्रकार बंटा हो, बंटा लिखा है लेकिन बटा होना चाहिए, ठीक है, बटा होना चाहिए। देखो विधि आयोग से भी गलती हो जाती है। बटा हो जिससे सामूहिक हित का सर्वोत्तम रूप से साधन हो। कह रहा है कि कोई भी संसाधन है उसका समाज में समान वितरण होना चाहिए, और यह कौन करेगा? तो राज्य करेगा। तीसरा क्या कह रहा है कि आर्थिक व्यवस्था इस प्रकार चले कि धन और उत्पादन संसाधनों का सर्वसाधारण के लिए अहितकारी साकेंद्रित ना हो। इसका क्या अर्थ है? इसका साफ मतलब ये है इस तीसरे वाले का कि कह रहा है कि जो धन है धन के केंद्रीयकरण केंद्रीकरण को रोकना। कह रहा धन किसी एक व्यक्ति के पास सिमटना नहीं चाहिए, यही इसका कहने का अर्थ है कि सबके पास जो है आर्थिक व्यवस्था, धन और उत्पादन संकेंद्रण नहीं होना चाहिए, केंद्रीयकरण नहीं होना चाहिए, ये कह रहा है हमारा तीसरा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है हमारा कौन सा, तो ये है हमारा उनतालीस का डी, कर स्त्री और पुरुषों के दोनों के लिए समान कार्य का समान वेतन। अगर दोनों कोई भी कार्य एक समान कर रहे हैं तो उनको दोनों को एक समान पैसे मिलेंगे। पांचवा क्या कह रहा है, तो कह रहा है पुरुष और स्त्री कर्मकारों के स्वास्थ्य और शक्ति तथा बालकों की सुकुमार बालकों की सुकुमार अवस्था का दुरुपयोग न हो और आर्थिक आवश्यकता से विवश होकर नागरिकों को ऐसे रोजगार में न जाना पड़े जो उनकी आयु और शक्ति के अनुकूल ना हो। मतलब बच्चों के लिए कह रहा है कि मतलब ऐसा नहीं कि जो है वो विवश होकर कहीं ऐसी जगह मतलब काम करने लगे जो उनको नहीं करना चाहिए। जैसे शोषण के विरुद्ध अधिकार देखते हैं कि चौदह साल से जो है कम के जो बच्चे हैं वो कहीं पे काम नहीं करेंगे, सेम उसी प्रकार से ये है। अब आता है हमारा छठा, करा बालकों को स्वतंत्र और गरिमामय वातावरण में स्वास्थ्य विकास का अवसर और सुविधाएँ दी जाएं। मतलब जो बालक हैं उनको जो है करा स्वस्थ वातावरण दिया जाए और गरिमामय वातावरण दिया जाए। मतलब ऐसा नहीं है कि उनको ऐसी जगह मतलब रखा जाए जहाँ उनके जो है कह सकते हैं मानसिक विकास ना हो पाए, क्योंकि वहाँ इतने लोग मतलब गंदे हों। तो वही कह रहा स्वच्छ वातावरण, गरिमामय वातावरण। अब आगे देखते हैं सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है हमारा वो उनतालीस का ए है या उनतालीस का का है, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता।
सभी को मुफ्त में विधिक सहायता दी जाए, जो उस काबिल नहीं है कि विधिक के लिए जो है पैसे खर्च कर पाए। मतलब सरकार सबको जो है निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराएगा, ये सरकार का काम है। एक बार देख लेते हैं कि राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि विधिक तंत्र इस प्रकार काम करे कि समान अवसर के आधार पर न्याय सुलभ हो। ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति वकील कर सकता है, दूसरा व्यक्ति बहुत गरीब है तो वकील कर ही नहीं सकता, और ये जो है इसको जो है अकेले जो है लड़कर इसको जो है फांसी चढ़वा दे, ऐसा नहीं हो सकता। अगर यह व्यक्ति वकील नहीं कर सकता तो सरकार इसको उपलब्ध कराएगा। समान अवसर के आधार पर न्याय सुलभ हो और वह विशिष्टता यह सुनिश्चित करने के लिए कि आर्थिक या किसी अन्य निर्योग्यता के कारण कोई नागरिक न्याय प्राप्त करने के अवसर से वंचित ना रह जाए। उपर्युक्त विधान या स्कीम द्वारा या किसी अन्य रीति के निःशुल्क यहाँ होना चाहिए, रीति से निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था करेगा। कौन करेगा? तो राज्य करेगा। ये हमारा उनतालीस है। ये कब जोड़ा गया? तो उनतालीस का जो का है ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो है, बयालीसवें संविधान संशोधन जो कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर, इंदिरा गांधी जी द्वारा जोड़ा गया। अब आता है हमारा अनुच्छेद चालीस, ग्राम पंचायतों का गठन हो और यहीं से जो है कितनी समितियां बननी रही बार बार ग्राम सभा के लिए या लोकल गवर्नमेंट के लिए। अंत में जा कर के तिहत्तरवां संविधान संशोधन होता है उन्नीस सौ बानवे में। उसके बाद चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को हमारा जो है ग्राम पंचायत का जो है गठन संवैधानिक रूप से हो जाता है। तो ये था हमारा अनुच्छेद चालीस। आशा करते हैं आप सभी को समझ में आ रहा होगा। आज इतना रहने देते हैं, इकतालीस से लेकर इक्यावन तक हम लोग कल करेंगे। धन्यवाद।